नमस्कार दोस्तों एक बर फिर से स्वागत है आपका बहुत दिनों के बाद बोर्ड के पिछे बोर्ड मेरे पिछे और में बोर्ड के आगे और आप भी हमारे साथ हैं काफी टाइम हो गया लगभग जो कंप्यूटर संगनक का वैपल हुआ था उसके बाद जो है वो जो विदुति विभाग में जूनियर कांटेंट के पोस्ट आई हुथी उनके बाद जो हो काफी लंबे तो आपको एसो का एस रेक airflow की अभी बोढकर आच सब्सक्राइब ईसकी होने वाला है उसकी भी लुक्राश आपको जिस पकार vert कालश है है और टाइम नहीं भी है क्योंकि junior accountant की बात मैं करूंगा और ASO की बात रामसर करेंगे तो ASO का तो आपने लगबग अपने इसापसे से लेविस कर रहा है और जितना हमने करवा है और जितने topic हमारे बाकी है वो भी आपको जल्द ही वो है वो मिलने शुरू हो जाएंगे तो वो भी अपन जो हो सारे करवा दी जाएंगे आपको तो साथ साथ अपन कैसे लेंगे कि junior accountant की भी अपन जो तैयरी करेंगे junior accountant की पोस्टें लगबग 1500 के करीब आपकी जो निस्चित है और फर्वरी में उसकी online form जो होने शुरू हो जाएंगे ठीक है तो आप इसके अंदर वही रहेगा जो 2013 के अंदर था कि कोई यह आउसकता नहीं कि क्यों कोमर्स वाल ही यह form जो अपलाई कर सकते हैं बिलकि सारे आर्स के साइस के जितने भी हैं वो सब इसके अंदर जो अपना form अपलाई कर सकते हैं क्योंकि इसका जो syllabus है वो बहुत ही विस्तिरित है बड़ा है तो इस नजरिये से अगर अपन देखें स्लेबस के नजरिये से तो हमारे पास टाइम बहुत कम है क्योंकि इसके अंदर बारार जो सब्जेक्ट है वो आपको पढ़ने होंगे और मैं भी इसका form जो हो बहुत होंगा और अपन सब मिलके इसकी बहुत ही अच्छी त्यारी करेंगे और प्रयास करेंगे कि अपने में सबका तो नहीं होगा लेकिन जो 15 सो लोग है वो आप में से और मेरे में से ही उन में से एक हो तो चलिए आज अपन जो हो एक इंट्रोडेक्शन वीडियो देखते हैं कि इसका स्लेबस 2013 के अंदर क्या रहा था क्या-क्या इसके अंदर जो थे टोपिक थे पहले अपन जो ब वाले हैं तो देखे आप देखरें राश्तन एगजियामंत्रा अगर आपने अभी तक हमें फॉलो नहीं किए और इसे ambassador नहीं किया है और इसे शेब में किया तो प्लीज ढूर्याप सेर वहीं पर आएंगे और कुछ वीडियो यहां पर भी आपको देखने को मिलेंगे तो अनकेडमी पर आपको गोईंद राम सेनी के नाम से सर्च करना है वहां पर आपको जी हो हमारा चैनल मिल जाएगा चलिए अब चर्चा करते हैं कि क्या है जोनियर का स्लेबस और क्या उसके अंदर आपको पढ़ना है जो जन्होंने पहली बार दिया है लास्ट बार जन्होंने दिया था उनको तो सब पता है लेकिन जो अभी फ्रेशर हैं जो पहली बार ही अपलाई करेंगे उनको मैं पूरी डीटेल से पता देता हूँ जूनियर काउंटट और टी आरे की भरती आपकी आई थी 2013 के अंदर इससे पहले जिसके दो पेपर हुए थी एक तो हुआ था 2013 के क्रेब और फिर जो है वो पेपर क्या होगा है 2013 में यह भरती आने के बाद एक बार पेपर हुआ तो वो लीक होने के काण के है कि दो तिन चुन की सुनवाई हुए केस चला और उसके के बाद उसको हुआ कैंसल कर दिया उसके बाद एक फीर फिर रुआ इसकी मेर्त काफी ज्यादा अप रही थी लगबग 64 के कृब जो हो ओर कि मेर्ट के करीब रही थी जनरा ओसी के टिक है तो मेर्ट नहीं थी हुआ थी इतनी पॉस्टे थी वो भी नहीं भरी गई थी ठीक है तो अगर आप कनिस्ट लेखाकार यानि जुनियर काउंटर अगर आप त्यारी करना चाहते हैं पहले तो आपको यह बताइए कि वह मार्कर वाला इसके बाद जो आपकी देनिक विज्यान है तेंथ स्टेंडर की दसवी क्लास की जो देनिक विज्यान है यानि 10th standard की जो भी देनी की विख्यान होती है वो आएगी उसके भी 25 क्यूसन रहेंगे 55 नमर के रहने वाली है इसके बाद आपकी जो 10th standard की ही math है ठीक है 10th standard की जो math है उसके 25 क्यूसन आएगे और वो भी 55 नमर के होगे इसके अंदर आपके जो basic topic है वो ही आएगे advance किसी भी प्रकार की math आपकी इसमें नहीं आने वाली है इसके बाद आएगे 25 क्यूसन आएगे आपकी computer के और इसके अंदर भी आपको 55 नमर दिये जाएंगे यह एक क्यूसन तीन नमर का होगा computer का तो यह है कि जो RACIT के जितने भी पेपर है और अगर वो अपन कर लेते हैं त तो computer का अपना topic हो जाएगा तो यह total 5 सब्जेक्ट हो गए आपके यहां से यहां तक और यह पांचों को मिला के इसाड़े 400 नमर का एक part 1 पेपर आपका होगा इसमें से आपको 40 परसेंट लाने क्या रहेंगे अनिवारिय रहेंगे यह पुराने वाले syllabus के recording है और लगबग लगबग यही रहने वाला है इसमें कोई चैंजे नहीं होगा तो 40 परसेंट आपको मिनिमम लाने होगे ठीक है तो यह हो गया यह तो जैनल हो गया तो यह जो पार्ट अपन करेंगे वह आपके पट्वारे में भी काम आएगा जूनियर काउंटट में आएगा और यह लगबग आपका पार्ट त्यार भी होगा है अब पार्ट सेकंड की बात करते हैं पहला आता आपका बुक कीपिंग का खाता भई का तो यह इसमें भी 25 क्यूसन होगे वह भी 75 नंबर के होगे इसके बाद आएगे आपकी वहसाई पदति ठीक है बिजनेस मेथेड वह भी 25 क्यूसन आएगे 75 नंबर के होगे इसके बाद अपके आएगी ओडिट लेखा प्रिक्षा ओडिट वह भी 25 क्यूसन आएगे और 75 नंबर के ही होगे इसके बाद भारती अर्थवस्ता के 25 क्यूसन 75 नंबर के और राजस्तान शेवा नियम के 25 क्यूसन आएगे यह भी 75 नंबर के और सामने वित यह लेक खानियम के 25 क्यूशन वो भी 75 के अब देखें पिछली बार क्या हुआ था यह दो सब्जेक्ट थे पचास क्यूशन हो गए और पचास क्यूशन के यह देड़ सू नमर के हो गई तो पिछली बार का जो पेपर था उसके अंदर यह स्थेति थी कि इसके अंदर इन दोनों सब्जेक्टों के अंदर कुछ नहीं केवल अपने को क्या करना है रटना है समझने वाला कोई मेटर है तो पिछले बार जिन्हों ने इन पर थोड़ा सा भी ध्यान दिया था ना उनका सेलेक्शन हो गया था क्योंकि इतने एजी और अच्छे क्यूशन आया थे कि लगभग लोगों के जो है वो जिन्होंने एक दो बार पर पढ़ा था वो भी 35 यानि 25 क्यूशन में से आसानी से बंदयती जिसने एक बार भी पढ़ लिया अच्छे से उसने आसानी से 18 यानि और ढ़ा ऑसानी से 20 यानि डीप ली पढ़ लिया उसके आसानी से वीश प्लस क्यूशन हो और जिन्होंने इसको 2-3 बार पढ़ लिया था समझ लिया था उनके 25 में से 25 क्यूशन शाहिए हुए ना एक बार भी जैसे आप आज इनको अच्छे से याद कर लिए फिर छोड़ दिया एक मेने तक तो खतम हो जाएंगे इनका तो एक ही मेथड है इनको पिए पचास क्योशन अटेंट करनेगा नहीं डेड़ सो नमर आप डेली अपने पॉकेट के अंदर एक परची रहो और उ साड़ी चार सो का यह और साड़ी चार सो का यह तो पूरा 900 नमर का जो है पेपर आपका होगा अब अपन जो हो किसे सुरुवात करेंगे पहले तो यह जान लेंगे प्रते टोपिक के अंदर के है तो जान लेंगे इसके बाद अपन जो सबसे पहले सुरू करने वाल नहीं के सिवानियम तो आपको जो नेक्स्ट वीडियो मिलेगा वो राजस्तान के सिवानियम से सुरू होगा 25 क्यूशन है 55 नमर है एक एक सिवानियम को अच्छे से धंग से पूरा डेटेल से अपन जो हो अध्येन करेंगे कि कुछ भी रह नहीं जाए आपको पूरा समझाया भी ज करेंगे कि शुरूट सिलेक्शन इसमें अपना हो ठीक है तो सबसे पहले अपन सेवानियम के क्लास जो हो शुरू करने वाले हैं तो आप सब बने रही है हमारे साथ और अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लिजिए और कल से आपको जो हो शेव में भी मिलेंगे तो आप संप्रक में रहिए वीडियो देखते रही है आपको पूरी डिटेल मिलते रहेगी ठीक है तो बस आज के वीडियो में इतना ही यही है पंदर आफसो पोस्ट आएगी जुनियर काउंटर की फरवरी के अंदर आपकी फ़र्म बढ़े जाने वाले तो